मस्जिद तो पहले जो पुलिस कलर को गेट है, उस विचों तुम एंट्री लियो अंदर। सीधा अंदर आओ, लेट ना करो।
National President All India Gujjar Mahasabha के जो नेशनल प्रेसिडेंट हैं कर्नल देवानंद जी, मैं उनका और पूरी कौम की तरफ से तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। उसके बाद आप लोगों लोगों का भी कि जो आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए, आप लोगों ने, आपकी वसातत से ही जो हमारे मसाइल हैं उन पे हम गौर फ़िक्र करते हैं। और उन लोगों का भी जो जम्मू कश्मीर के कोने कोने से आज यहाँ पे लोग तशरीफ़ लाए हैं। आज हमारा यहाँ इकट्ठा होने का या प्रेस कॉन्फ्रेंस देने का वही यही मकसद है कि जैसे हमारे नेशनल प्रेसिडेंट कर्नल देवानंद जी ने, साबर साहब ने ये फरमाया है कि पिछले महीने जो टोपी पीर में जो हादसा पेश आया, उसमें हमने पांच हमारे नौजवानों को खो दिया, सेना के जो नौजवान थे उनको खो दिया, हमें उनका भी बड़ा दुख है। उसके बाद दूसरा जो हादसा हुआ कि हमारे सिविलियन को पकड़ के, हमारे जो वहाँ के गुज्जर भाई थे, उनको पकड़ के टार्चर करके उनको बुरी तरीके से जो है वो मौत के घाट उतार दिया। हम जो रियासत जम्मू कश्मीर नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान के जो जितने भी गुज्जर लोग हैं, हम एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, हम सेना के साथ, हम सरहदों पे जो हैं वो खड़े हैं, सेना के साथ खड़े हैं, मुल्क की हिफाजत करते हैं और मुल्क की
फला फूला रहे या रब चमन मेरी उम्मीदों का, जिगर का खून दे दे कर ये बच्चे मैंने पाले हैं, जिगर का खून दे दे कर ये बूटे मैंने पाले हैं। मैं आप सब हजरात का तहे दिल से मशकूर हूँ। मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा कि पूरे मामले के ऊपर वजाहत हो चुकी है, लेकिन कर्नल साहब जो यहाँ पर हमारे बीच आए हैं, हम तहे दिल से इनका शुक्रिया करते हैं और तमाम जो हमारी International Gujjar महासभा के लोग, बरादरी यहाँ पे बैठी है, सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे कहने का एक ही मकसद है कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो ये सानिहा Bafliyaz में हुआ है, जो हमारे जवान शहीद हुए हैं, सेना के जवान शहीद हुए हैं या सिविलियन जवान शहीद हुए हैं, मैं सब के हक में ताज़ियत पेश करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक ताला उनको तमाम गुनाहों बख्श कर जन्नतुल फ़िरदौस में आली मुकाम नसीब फरमाए। लेकिन इसके साथ साथ जैसे कर्नल साहब ने एक पॉइंट उठाया था, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मैं इंतज़ामिया से भी ये दरख्वास्त करूँगा और सेना से भी दरख्वास्त करूँगा कि ये जो मुखबर मुखबर जो लफ्ज़ है, जो ये जो मुखबर आ जाते हैं, ये कुछ चंद राशन के लिए या चंद टुकड़ों के लिए आकर जो किसी भी बेगुनाह के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करके और उनका कत्लो गारत करवाते हैं, मैं ये दरख्वास्त करता हूँ कि इनके ख़िलाफ़ कठोर से कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। और जो वहाँ हमारे इंतज़ामिया के लोग या डिस्ट्रिक्ट पुलिस के लोग या जो एक रिवाज बन गया है प्रमोशन, जो छोटी सतह के लोग आते हैं, जो जो पुलिस के लोग हैं या दूसरे लोग हैं, जो प्रमोशन के चक्कर में उन्होंने जाके बगैर किसी इन्वेस्टिगेशन के, जो परिवार वाले भी बोल रहे हैं, वहाँ के जो परिवार वाले भी बोल रहे हैं, जो निर्दोष लोगों का कत्ल किया है, आज पूरा हिंदुस्तान देख रहा है, हमारी सेना हमारे साथ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमारे साथ है, उनको पता चला है कि ये बेगुनाह लोग हैं, निर्दोष लोग हैं, और तभी तो वो इनको मुआवजा दे रही है।
अभी तो उनको मुआवजा दिया।
लेकिन ये जो लोग गलत करवाते हैं, इनके खिलाफ मेरी ये सबसे बड़ी गुजारिश है, जो सेना के ऑफिसरों को के जो तबादला करके पूरे मामले को डामाडोल किया जा रहा है, रफा दफा करने की कोशिश की जा रही है, इसको हम जो है नाकाबिले बर्दाश्त करते हैं, यह हमें मंजूर नहीं है।
मांग है मंजूर नहीं करेंगे।
अगर ऐसा चलता रहा, अगर ऐसा चलता रहा तो यही कबीला है कि हम जहां एक तरफ उन बेगुनाहों के लिए खड़े।
मंजूर नहीं है।
करती हूँ। ये हमारे कर्नल साहब आए हैं महासभा से, तो ये हमारी बात सुनने के लिए आए हैं। ये हर लम्हा हमारे साथ ही खड़े रहते हैं और हमारी बात भी सुनते हैं। तो मैं तो यही कहना चाहूँगी, ये सब इन्होंने जो बताया इसमें क्या ज़्यादा छोटी छोटी बातें करूँगी, लेकिन जो ये बफलियाज टोपा पीर में हुआ है ये गलत हुआ है। ये इसको देखा जाए तो जो गरीब एक मेरा भाई मारा गया, उसके तो पांच बच्चे रह गए, उसको कौन देखेगा, कौन देगा? सेना के जवान भी तो शहीद हुए। मैं मुझे तो दुख हो रहा है इस बात का, हम तो दुख के लिए आए हैं, वहाँ भी हम मैंने उनके दुख में शरीक होना था, लेकिन आज किसी कारण नहीं जाने दिया, तो इसमें भी हमारी कोई ज़बरदस्ती नहीं है। लेकिन जिन्होंने ऐसा जो कोई शख्स है तो मैं तो यही मांग करना चाहती हूँ कि उसको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए, उसको फांसी पे लटकाना चाहिए। अगर घर वाले वहाँ पे आई विटनेस हैं तो उनको क्यों छोड़ा जा रहा है? उनको नहीं छोड़ा जाना चाहिए। जिनका नाम रियल में है उनको सलाखों के पीछे धकेलना चाहिए। तो इससे ज़्यादा तो क्या कहूँगी। और दुख तो बहुत है, वहाँ जाते हमारे साथ तीन चार गाड़ियाँ और आ रही थी पुंछ से, तो जब उन्होंने सुना रजौरी से इनको आने नहीं दिया करण साहब को, तो उनको हमने वापस भेज दिया वहाँ से ही। इससे ज़्यादा कुछ कहूँगी।
शुक्रगुजार हूं कि आप लोग हमारी इस बात को आवाम तक और देश की सरकार तक पहुंचाने के लिए आए। Thank you very much. मेरा नाम है कर्नल Dev Anand Gujjar और मैं International Gujjar महासभा का राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते कार्य करता हूं। मेरे साथ मेरी पूरी ये टीम यहाँ मौजूद है। आज राजौरी के डाक बंगले के अंदर हम ये आपसे चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम सबको पता है पिछले महीने हमारे पाकिस्तान द्वारा प्रायोजित टेररिज्म के अंदर हमारे पांच जवानों की शहादत हुई ही और उसके उपरांत हमारे जो एक हादसा हुआ जहां गुजर बकरवाल कम्युनिटी के कुछ लोगों को पूछताछ के लिए उठाया गया और उसके उपरांत तीन व्यक्तियों की मौत हो गई थी। उस मसले को लेकर के मैं और मेरी टीम आज हमें टोपा पीर हम जा रहे थे उनके दुख में शरीक होने और उनसे जा कर के दुआ करने के लिए जा रहे थे कि जिस प्रकार हम पूरे आपके साथ हैं, पर किन्हीं कारणवश यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें रात को बताया कि कर्नल साहब, आप और आपके व्यक्ति वहाँ नहीं जा सकते, कुछ ऐसे कारण हैं, आपके सिक्योरिटी के मसले हैं। तो हमने कहा कोई बात नहीं, हम इंतजार करेंगे आपके फैसले का। अभी दोपहर हो चुकी है, डाक बंगले में उनकी आ, हम यहाँ मौजूद हैं, तो हमने सोचा कि आप लोग आ गए तो आपसे चर्चा की जाए। आ, सवाल ये उठता है कि एडमिनिस्ट्रेशन ने कोई ज़रूरी समझा होगा, हमें वहाँ नहीं जाने दिया गया। मैं मानता हूँ आपके माध्यम से मैं आज जो हमारे लोग जो चारों तरफ से मेंढर से आ रहे थे, पुंछ से आ रहे थे, सुरनकोट से आ रहे थे, बफलियाज से आ रहे थे, जो थाना मंडी से आ रहे थे, राजौरी से जा रहे थे, वो लोग वहां नहीं पहुंच पाए। मैं उनसे माफी मांगता हूं कि दिक्कत हुई, पर क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन के साथ गुजर पहले भी खड़ा है, खड़ा था, आज भी खड़ा और यकीन दिलाते हैं हम आगे भी खड़े रहेंगे, इसलिए हमने कोई इस प्रकार का जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती नहीं की जाने की। अब सवाल ये उठता है कि जो हम आज गए हैं, हम दो तीन मुद्दों से आपके सामने देश के तक और नागरिकों तक, सरकार तक बातें रखना चाहते हैं। पहली बात तो गुजर कौम, ये इतना बड़ा हमारे साथ हादसा हुआ, इसमें दो तीन चीजें हम सब साफ साफ कहना चाहते हैं कि भारत सरकार ने जिस प्रकार से ये ये पहली बात तो जो तीन हत्या हुई, बड़ी बर्बर हत्याएं हैं। ये बहुत ऐसा दुखद एक चैप्टर है जो पूरा देश इन गुजर बकरवाल हमारे साथ खड़ा है। हम अभिनंदन और धन्यवाद करते हैं कि दुख की घड़ी में हमारे साथ खड़े हुए और हमारे साथ हर प्रकार से मदद की। इसमें सबसे पहले मैं भारत सरकार का धन्यवाद करना चाहूंगा कि वो सरकार ने जो जो कदम उठाए, एडमिनिस्ट्रेशन ने जो जो कदम उठाए, वो इस तरह के उठाए कि हम सब लोग महसूस करते हैं कि आप हमारे साथ दिखाई दिए। राजनाथ जी आए, हमारे एलजी महोदय ने आकर के इस चीज में संज्ञान लिया, सेना के चीफ आए और विभिन्न प्रकार पूरा देश हमारे साथ खड़ा हुआ गुजर बकरवालों के साथ। हम धन्यवाद करते हैं और हम सब ये मानते हैं कि एक अच्छी बात है और उनके साथ ये न्याय मिलेगा, उसकी तरफ हमें उम्मीद बढ़ी हुई है। दूसरी बात हम एक चीज कहना चाहते हैं, हम सब ये मानते हैं कि भारतीय सेना और गुजर बकरवाल का जो ताना बाना जिस प्रकार का मेल मिलाप पिछले सत्तर वर्षों से रहा है, हम ये कभी भी आज भी ये मानते हैं कि भारतीय सेना को इस मामले में दोषी नहीं मानते हैं और मेरे साथ खड़े लोग सब इस बात से समर्थन करते हैं। लेकिन जो ये हादसा हुआ है, इसका मतलब हम ये देखते हैं क्योंकि जिस प्रकार से गुजर बकरवाल सदैव भारतीय सेना भारत के साथ खड़ा था, उग्रवाद की लड़ाई के अंदर इसने बिल्कुल एक तरह हिल काका जैसे ऑपरेशन 20 वर्ष पूर्व हुए थे जहां पर बलिदान दिया था। तो ये जो एक ऐसा पाकिस्तान द्वारा, देश के दुश्मनों द्वारा और गुजर विरोधी लोगों ने एक साजिश के तहत ये एक अंजाम दिया है, ऐसा मेरा मानना है, ऐसा मेरे पूरे सब गुजर बकरवाल जो International Gujjar महासभा का मानना है। क्यों ये साजिश है? सबसे बड़ी साजिश है कि सेना को बदनाम करने की कोशिश की गई। उसके बाद गुजर बकरवाल और सेना के बीच में ये चाहते हैं कि जो प्रेम का सौहार्द एक दूसरे के साथ खड़े रहते हैं, ये तोड़ा जाए और इस गुजर कौम को बदनाम करने की साजिश देखते हैं हम लोग। और इस साजिश को दूर करने के लिए दो मुख्य मुद्दे हैं।
पहले धन्यवाद किया, अब जो हमारी समस्या है वो ये है। पहली बात तो यह है कि ऐसी कौन सी ये रणनीति है जहां पर सेना के शीर्ष अधिकारियों को, एक ब्रिगेडियर साहब को बताया गया कि उनको हटा दिया गया है, एक कर्नल साहब के खिलाफ। अरे मैं आपको बता सकता हूं, मेरे साथी बैठे हैं, आप इनसे भी पूछ सकते हैं। ब्रिगेडियर साहब कोई 50 किलोमीटर दूर बैठा है, उनका क्या लेना देना इस काम से? सीओ साहब जो कहीं 20 किलोमीटर दूर बैठे हैं, क्या लेना देना है? एफआईआर लॉज उनके खिलाफ जो करने की साजिश इसलिए की गई कि इनके खिलाफ कर दो और जो असली गुनाहगार है वो थोड़े दिनों बाद छूट जाएंगे, उनका नाम ही नहीं आएगा। हम मांग रखना चाहते हैं यहां से आज, एफआईआर जो बेनाम की आपने लिखाई है, धन्यवाद, आप इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। सेना का एक अलग इन्वेस्टिगेशन है, वो करें, हमें पूरा यकीन है। और मैं एक भूतपूर्व सैनिक और आज सामाजिक व्यक्ति होने के नाते सेना के साथ खड़े हैं हम। सेना कार्रवाई करेगी, क्योंकि सेना ने कभी गुजर विरोधी काम न पहले किया था, न ये किया है, न आने वाले समय में कर सकती है। और हम देश का सम्मान करते हैं, पर जो एफआईआर।